ओट्स के बारे में मुझे कोई ज़्यादा हेल्दी डिटेल देने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आप लोग बहुत ही अच्छे तरीके से जानते हैं कि जो ओट मील होता है वो एक हेल्दी डाइट में काउंट किया जाता है, क्योंकि रिच इन फाइबर होता है जो आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करने में काफ़ी मदद करता है। जब आपके डाइजेशन और हेल्थ के लिए बहुत अच्छा माना जाता है तो ऑब्वियसली सी बात है इसका अगर ब्यूटी में इस्तेमाल किया जाए तो इसका रिज़ल्ट भी बहुत अच्छा आता है। आप लोगों ने मार्केट में देखा होगा कि इसके क्लींजिंग मिल्क बहुत ही महंगे और हाई दाम में मिलते हैं, जबकि इसका क्लींजिंग मिल्क बनाना घर में बहुत ही आसान है। तो इस डीआईवाई में ओट्स से बने हुए क्लींजिंग मिल्क कैसे बनाना है, आज मैं वो आप लोग के साथ रेमेडी शेयर करूंगी और इसका क्या इफ़ेक्ट पड़ता है आपकी स्किन पे और किस तरीके से आपको इस्तेमाल करना है ताकि इसका कोई भी पार्ट है ना वेस्ट ना जाने पाए। भरपूर आप जब खाने में इस्तेमाल करते हो तो ऑब्वियसली सी बात है ब्यूटी में भी इस्तेमाल कीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं अपने फटाफट वीडियो की तरफ और देख लेते हैं कि ओट्स को आप अपने ब्यूटी का कैसे हिस्सा बना सकते हैं। तो let's get started. Hello everyone, this is Jyoti, welcome back to JV Shots. जैसा कि मैंने पहले भी कहा है कि ओट्स को अगर आप अपने ब्यूटी का हिस्सा बना लेते हैं तो वो आपकी स्किन के लिए काफ़ी हेल्दी और हैप्पियर लुक देता है। वो ऐसे कि यूवी रेज से जो भी सन का एक्सपोज़र होता है और उससे जो भी हार्मफुल रेज आते हैं उससे प्रोटेक्ट करने में काफ़ी मदद करता है। इसके अलावा स्किन कॉम्प्लेक्शन को भी इम्प्रूव करता है और इसके साथ साथ स्किन इन्फ्लेमेशन को रिड्यूस करने में भी काफ़ी मदद करता है। तो यहाँ पे हम इसे टू स्टेप में कंप्लीट करेंगे, जिसके लिए आपको पहला जो स्टेप है बनाना होगा क्लींजिंग मिल्क। क्लींजिंग मिल्क ऐसा होगा जिसे आप लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। दूसरा है मास्क। हम उसी क्लींजिंग मिल्क के जो बने हुए वेस्ट पार्ट होते हैं उससे हम मास्क तैयार करेंगे जो आपका नेचुरल स्क्रब का काम करेगा। क्लींजिंग मिल्क तैयार करने के लिए यहाँ पे आपको थ्री टेबल स्पून ओट्स लेना है और उसमें हाफ कप जो रॉ मिल्क होता है उसे ऐड कर देना है। वन एंड हाफ आवर के लिए आप इसे छोड़ दीजिए तो ओट्स जो है वो थोड़े थिक हो जाएंगे कुछ इस टाइप में। तो जब तक हमारे जो ओट्स हैं वो सोक हो रहे हैं तो इसके ब्यूटी के बेनिफिट के बारे में मैंने आप लोग को बता दिया, लेकिन इसमें ऐसे क्या मिनरल्स होते हैं जो हमारी स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखते हैं। तो इसमें होता है विटामिन ई। अब विटामिन ई ये तो हम कैप्सूल के फॉर्म में भी ले सकते हैं, अलग से इसे ओट्स के फॉर्म में लेने की क्या ज़रूरत है। तो ओट्स में क्या होता है, वेरिएशन ऑफ विटामिन ई होता है जो एक हेल्दी और एक Glowing Skin के लिए एक नेचुरल परफॉर्म करता है। तो इसके अलावा इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटी बैक्टीरियल की प्रॉपर्टी होती है। वो क्या करता है, अगर आप लोगों ने बचपन में कभी चिकन पॉक्स फेस किया होगा तो उसमें क्या एक दाग या फिर एक ड्राइनेस क्रिएट हो जाती है आपकी स्किन में और उसमें एक इचीनेस बन जाती है, उसे रिड्यूस करता है और स्किन जो एलर्जी होती है उसे भी रिड्यूस करने में काफ़ी मदद करता है। ओट्स इसीलिए स्किन में और ब्यूटी में काफ़ी चल के आगे है। इंटरेस्टिंग फैक्ट की अगर हम बात करते हैं तो ओट्स में बहुत सारे फ्लेमिनाइड होते हैं। अब फ्लेमिनाइड क्या काम करता है? यह आपके बॉडी फंक्शन को मोर एफिशिएंट बनाता है। इसके अलावा टॉक्सिन्स और केमिकल से आपको प्रोटेक्ट करने का भी काम करता है। है ना इंटरेस्टिंग बात? तो चलिए, ये हमारा जो ओट्स है वो सोक हो चुका है। अब हम इसे करना है ग्राइंड। तो ग्राइंड करने के लिए आप इसे जार में ले लीजिए और आप इसमें कुछ रोज़ पेटल जो होते हैं वो डाल दीजिए। गुलाब के क्या काम होते हैं स्किन में ये हम सब बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, क्योंकि रोज़ वाटर तो हम यूज़ करते ही हैं। तो आप इसे ग्राइंड कर लीजिए। ग्राइंड करने के बाद आप इसे छान लीजिए। छानेंगे तो एक चिकना और थिक टाइप का जो है वो लिक्विड तैयार हो गया है। रही बात ये जो बचा हुआ वेस्ट पार्ट है इसका भी हम इस्तेमाल करेंगे, जैसा कि स्क्रब करने में मैंने पहले भी बताया है। आपका जो ये क्लींजिंग मिल्क है वो बन के तैयार हो गया है। आप इसे कॉटन पैड की सहायता से अपने फेस पे अप्लाई कर लीजिए और पाँच से दस मिनट आप इसे छोड़ दीजिए ताकि ये आपकी स्किन में अच्छे तरीके से अब्जॉर्ब हो जाए। दस मिनट बाद उसी कॉटन पैड से आप अपनी स्किन पे रब कर लिए ताकि ये आपके फेस पे अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाएगा और अब्जॉर्ब भी हो जाएगा। थोड़ा स्टिकी है, अनकंफर्टेबल लगेगा। इसके बाद आप इसे वॉश कर लीजिए। फर्स्ट स्टेप में ही आपको इसका जो है इफेक्ट है दिखने लगेगा। आपको ऐसा फील होगा कि आपकी स्किन से जो भी डर्ट है वो धीरे-धीरे करके रिमूव हो गया है और जो भी डेड सेल जमे थे या फिर ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स थे वो थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं। अब उसे रिमूव करने के लिए हम जो स्क्रब है वो तैयार करेंगे। तो आपका बचा हुआ जो मटेरियल था आप उसे एक बाउल में ले लीजिए। इसके बाद उसमें आप थोड़ा सा बेसन ऐड कर दीजिए और अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि आपका पेस्ट थोड़ा ठीक है तो यही जो लिक्विड है क्लींजिंग मिल्क का आप उसे डाल दीजिए, तो आपका पेस्ट आपके पैक के फॉर्म में तैयार हो जाएगा। फिर आप इसे अपने फेस पे अप्लाई कर लीजिए। ये पैक जो है वो जब आप अप्लाई करेंगे थोड़ा स्लिपरी है और स्टिकी भी है। अब स्टिकी होने की वजह से ये आपके स्किन के लिए कोलेजन का भी काम करेगा, जो आपकी स्किन को टाइटन अप भी करता है। दस मिनट ये आपको फेस पैक रखना है। इसके बाद आप इसे रब करते हुए, ताकि जो भी आपके black heads white head dirt है जो सॉफ्टन हुए हैं उसे आप अच्छे तरीके से रिमूव कर लें और इसके बाद आप इसे वॉश कर दीजिए। तो इतनी सारी जो प्रोसेस थी वो मैं अपने लाइट रूम के अंदर कर रही थी, लेकिन अब मैं आपको नेचुरल लाइट जो सनलाइट आती है उसमें मैं आपको शो कर रही हूँ कि क्या उसका रिज़ल्ट रहा, क्या इफ़ेक्ट रहा। तो आप देख सकते हैं कि कुछ इस टाइप में आपकी स्किन जो है वो दिखने लगती है, मतलब लगने लगता है कि आपकी स्किन जो है वो थोड़ी क्लियर हो गई है। अब नेचुरल है। आप अगर ऐसी ही रेमेडी को फॉलो करते रहेंगे तो डेफिनेटली आपको बहुत ही अच्छी स्किन और एक हेल्दी स्किन मिलेगी। इसके बाद थोड़ा क्या है, ये पैक लगाने के बाद मुझे ड्राई ड्राई फील हो रहा है क्योंकि मेरी स्किन ऑलरेडी ड्राई है।
पैक लगाने के बाद आप जब कोई भी वॉश करते हैं तो और भी स्किन थोड़ी ड्राई हो जाती है, क्योंकि इसमें मॉइस्चर जो होता है वो थोड़ा निकल जाता है। तो अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए मैं यहाँ पे आलमंड ऑयल जो होता है वो इस्तेमाल करूँगी। अपने फेस पे अच्छे तरीके से मसाज कर लूँगी। तो दैट सिंपल, ये मेरा जो रिज़ल्ट है वो आपके सामने है, वो भी मैं नेचुरल लाइट में कर रही हूँ, बिना कोई लाइट और साइड फ़िल्टर कुछ भी नहीं अप्लाई किया है। होप आज की ये जो Oats Cleansing Milk की जो रेसिपी है वो आप लोग को डिफरेंट तरीके से समझाने की कोशिश की है और किस तरीके से इस्तेमाल करना है वो भी मैंने काफ़ी डिफरेंट वे में बताने की कोशिश की है, तो आप लोग को काफ़ी पसंद भी आया होगा। पसंद आने पे इसे करना है लाइक, शेयर और मोर वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ बेल आइकन दबा के आप पा सकते हैं लेटेस्ट नोटिफिकेशन। मिलते हैं फिर नेक्स्ट और ब्यूटीफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अभी के लिए मैं यहाँ पे करती हूँ signing off. Bye bye, see you soon.